तो आज का हमारा टॉपिक है measurement of the conductivity of ionic solution. इससे पहले जो हमने टॉपिक पढ़ा था उसमें हमने समझा था conductance या कंडक्टिविटी कैसे वर्क करती है, ठीक है, एक electrolytic solution में कैसे वर्क करती है। अब बड़ा डिफिकल्ट होता है कि आ, चलो हमें नॉर्मल हम फिजिक्स में पता है, हमें वायर है, हमने व्हीट स्टोन ब्रिज का यूज़ किया, हमने किसी वायर की वायर के की जो कंडक्टिविटी है या किसी नॉर्मल मेटल की जो कंडक्टिविटी है उसको निकाल सकते हैं। पर जो इसमें जो अगर हम सॉल्यूशन की बात करें, सॉल्यूशन ionic solution की बात करें जिसमें आयंस होते हैं, उसकी कंडक्टिविटी कैसे निकालें, ये फिजिक्स से थोड़ा बिल्कुल अलग से है कि इसमें हम सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे पहले हमने conductance को समझ लिया था, ठीक है, उस और electrolytic solution में कंडक्टिविटी कैसे काम करती है ये भी हमने समझ लिया था। आज हम मेजरमेंट करना सीखेंगे, ठीक है। अब जैसे देखो सबसे पहली प्रॉब्लम जो होती है, जैसे हमने पास हमारे पास ये electrolytic solution है, वापस हम इसको एग्जांपल एच टू इसमें मैंने एन ए सी एल मिलाया, ठीक है। तो इसमें सबसे पहली प्रॉब्लम ये है कि इसको मेजरमेंट कैसे करें, कैसे लें इसको। तो सबसे जो इसमें सबसे पहले उस, अब हमें इसमें करंट भी पास करवाना पड़ेगा, तो करंट तो इसमें हम डीसी करंट तो इसमें पास करवा नहीं सकते, ठीक है, इसके अंदर हम डीसी करंट पास नहीं कर सकते, इसके अंदर हम केवल अल्टरनेट करंट ही पास करवा सकते हैं। पहली बात तो ये इसके अंदर सॉल्यूशन की। अब दूसरी बात ये कि सॉल्यूशन को हम कनेक्ट कैसे करें, अगर हमें इसकी जो कंडक्टिविटी है, किसी में जो इलेक्ट्रॉन जो फ्लो करते हैं किस टाइप में जो करते हैं, तो उसको हम कनेक्ट कहाँ से करें सॉल्यूशन को। तो इसमें क्या होता है, कंडक्टिविटी सेल नाम से इसको क्रिएट किया गया। क्या किया गया, यहाँ पे जैसे कंटेनर लेके उसमें जो सॉल्यूशन है, जिस सॉल्यूशन की हमें कंडक्टिविटी निकालनी है वो इसमें फिल कर दिया, ठीक है, और इसको इस सॉल्यूशन को इलेक्ट्रोड से कनेक्ट कर दिया, प्लेटिनम प्लेटिनम इलेक्ट्रोड से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। ये पूरा प्लेटिनम कोटेड है, ये इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। इस पूरे को इलेक्ट्रोड लगाए और प्लेटिनम कोटेड से इसको कोटेड पूरे प्लेटिनम से इसको कवर कर दिया, ठीक है। और यहाँ ऊपर से हम क्या कर सकते हैं, अब इसको हम एक वायर से कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, एक वायर से कनेक्ट कर सकते हैं। और फिर इसको हम व्हीट स्टोन जो ब्रिज होता है जहाँ से हम रेजिस्टेंस निकालते हैं या किसी में जो करंट फ्लो होता है आई निकाल सकते हैं, तो इसको हम व्हीट स्टोन ब्रिज से कनेक्ट कर देंगे यहाँ से। इसके काफ़ी डिजाइन हो सकते हैं एक्चुअली, हम इसको ऐसे बना सकते हैं या इसको हम इस टाइप से बना सकते हैं कि यहाँ पे हमने प्लेटिनम इलेक्ट्रोड लगा दिए और इनको वायर से कनेक्ट कर दिया बाहर, इसमें सॉल्यूशन फिल कर दिया, और मतलब काफ़ी डिज़ाइन की हो सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम इस टाइप से यूज कर सकते हैं। तो अब हम उस सॉल्यूशन की conductance निकालने के लिए, कंडक्टिविटी निकालने के लिए व्हीट स्टोन ब्रिज का यूज कर सकते हैं, ठीक है। हमारे फिजिक्स में है ये। हम क्या करेंगे, यहाँ उस जो सेल हमारे पास था अभी उसको यहाँ कनेक्ट कर देंगे, उसको हम कर देंगे कंडक्टिविटी सेल, कंडक्टिविटी सेल, उसको हम यहाँ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे हम एक रेजिस्टेंस निकाल लेंगे एक का, यहाँ हम दूसरे रेजिस्टेंस, यहाँ एक और रेजिस्टेंस का यूज करेंगे ताकि इसका निकाल सकें, ठीक है। अगर रेजिस्टेंस आ गया तो हम कंडक्टिविटी तो निकाल सकते हैं ना। और एक डिटेक्टर का हम यहाँ यूज कर सकते हैं सारी चीज़ों को डिटेक्ट करने के लिए। और इसको हम एक ऑसिलेटर पे रख देंगे, ठीक है, जहाँ अल्टरनेटिंग करंट पास होगा एक ऑसिलेटर पर रख देंगे, ये ऑसिलेट करता रहेगा ऐसे ऐसे, ठीक है, और उसमें से करंट पास होता रहेगा, ठीक है। अब हमारे पास जो रेजिस्टेंस होता है, क्या होता है हमारे पास, रो एल बाई ए, या इसको हम conductance में करना चाहें तो क्या कह सकते हैं, एल कप्पा बाई ए। तो अगर हम कहें कि अगर, अगर इसमें हम देखें, एक बात नोटिस करें कि अगर हमें एल पता हो, ये अगर हमें वैल्यू पता हो, अगर हमें ये वैल्यू पता हो एल बाई ए, तो हमारा आधा काम तो यही हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि हमें देखो, अगर हमें उस जो हमारे पास जो सॉल्यूशन था कंडक्टिविटी सेल है, ये हमारे अभी हमने सेल जो देखा था यहाँ पे बनाया था, ठीक है, इसको तो यहाँ कनेक्ट कर दिया, यहीं तो इसको वायर से कनेक्ट कर दिया इनको, ये प्लेटिनम इलेक्ट्रोड है, यहाँ से वायर से इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब अगर हमें देखो, हमें चार चीज़ें पता लगानी पड़ेंगी इसमें, कंडक्टिविटी, रेजिस्टेंस, उसकी लेंथ एंड उसका क्रॉस सेक्शन एरिया, ठीक है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम आती है कि जो एल बाई ए है, जो लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया है, इसको हम डायरेक्टली नहीं पता लगा सकते। इसको पता लगाने के लिए, इसको पता लगाने के लिए हमें उस सॉल्यूशन का conductance पता होना चाहिए। conductance पता होगा तो रेजिस्टेंस तो वैसे निकाल लेंगे, लेकिन एल बाई ए को की वैल्यू हम डायरेक्ट नहीं पता लगा सकते, हमें उसका conductance पता लगाना होगा उस सॉल्यूशन का। तो हम क्या कर सकते हैं, हम केशियल ऐसे सॉल्यूशन का यूज कर सकते हैं जिसका ऑलरेडी हमें conductance पता हो कि उसमें उसकी कंडक्टिविटी क्या है। तो एक अच्छा एग्जांपल होता है केशियल, हम केशियल को यूज कर सकते हैं एक्चुअली। इसमें क्या है, अब देखो इस सॉल्यूशन की जो, इस सॉल्यूशन में जो एल बाई ए की जो वैल्यू है ना, देखो यहाँ किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन हो सकता है। हम क्या करें, हमें एल बाई ए की वैल्यू चाहिए, तो हम क्या कर सकते हैं, एल, हम केशियल इसकी conductance हमें ऑलरेडी पता है, तो हम क्या कर सकते हैं, देखो एल बाई ए आ जाएगा अगर हमें conductance पता है, इसकी कंडक्टिविटी पता है, और वेरियस टेम्परेचर पे और डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन पे इसकी वैल्यू हम, हमें पता है, ठीक है। अब इसकी जगह हम किसी दूसरे सॉल्यूशन, मान लो NaCl को डाल दिया, डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर और डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन पे हमें इसकी वैल्यू पता है, इसकी वैल्यू पता है हमें, conductance पता है, ठीक है। तो हमें एल बाई ए का भी पता है, ठीक है। तो यहाँ हम के ऐसे सॉल्यूशन का, सॉल्यूशन की एल बाई ए की वैल्यू ले सकते हैं जिसका हमें डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन पे डिफरेंट टेम्परेचर पे सभी वैल्यूज पता हो, तो यहाँ हम उसकी एल बाई ए की वैल्यू ले सकते हैं। तो इसको हम सेल कांस्टेंट कह सकते हैं, ठीक है। इसको हम एक कांस्टेंट की तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम सेल कांस्टेंट की तरह यूज कर सकते हैं एल बाई ए को। देखो इसमें, क्योंकि जब तक उस सॉल्यूशन की conductance, कंडक्टिविटी हमें नहीं पता होगी, उसमें कितना इलेक्ट्रॉन कैसे, करंट कितना अच्छी तरह से फ्लो कर रहा है, तब तक हमें उसकी लेंथ और उसके क्रॉस सेक्शन एरिया नहीं पता चलेगा। तो ऐसे सॉल्यूशन हमें लेना पड़ेगा डिफरेंट टेम्परेचर और डिफरेंट कॉन्सेंट्रेशन पे जिसकी हमें वैल्यू पता हो, तो उसको हम केसीएल के रूप में ले सकते हैं। तो इसलिए हम इसको कांस्टेंट की तरह मान लेंगे कि केसीएल मान लेते हैं, इसके अंदर चाहे कुछ भी हो हम केसीएल मान लेते हैं और उसकी वैल्यू हमें पता है। तो हमारे पास क्या बचा, हमें दो चीज़ों को पता लगाना है, रेजिस्टेंस का और कंडक्टेंस, conductance का या कंडक्टिविटी का हमें पता लगाना है। कितना सिंपल हो गया हमारे लिए काम करना, ठीक है। इससे हम रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास सेल था तो हमने ये तो हमारे पास कांस्टेंट हो गया, इसको हम आर वन, इसको हम आर थ्री, इसको हम आर फोर। अब इसका रेजिस्टेंस जानना हो इस, इस सेल का, तो इस सेल को हम आर लिख देंगे और क्या आ जाएगा हमारे पास R one, R four, R three. ये लो, इस, इस कंडक्टिविटी सेल का हमें क्या पता चल गया, रेजिस्टेंस। मतलब हमारे पास चार वैल्यू थी, रेजिस्टेंस तो हमें ऐसा पता चल जाएगा व्हीट स्टोन ब्रिज से कनेक्ट करने के बाद, और अगर रेजिस्टेंस हमें पता चल गया, अच्छा इस सेल जो कांस्टेंट है इसको हम जी स्टार से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। कंडक्टिविटी कप्पा क्या हो जाएगी, कप्पा रेजिस्टेंस का उल्टा, तो जो सेल कांस्टेंट हमें निकाला है, ठीक है, और अपॉन आर रेजिस्टेंस, ये हमारे पास conductance आ जाएगी। कंडक्टिविटी क्या था हमारे पास, R L by A rho, sorry kappa, ये था ना। तो इससे हमारे पास कप्पा भी आ जाएगा, मतलब conductance. तो देखो, तो हमारे पास हर टाइप की वैल्यू आ चुकी, हमारे पास एल आ गया, ए आ गया, कंडक्टिविटी भी आ गया और रेजिस्टेंस भी आ गया। सिंपल सा, सबको निकालने का अलग अलग तरीका हुआ एक्चुअली, लेकिन मज़ेदार है एक्चुअली, अगर ध्यान से देखो बड़ा मज़ेदार है। हमें चार वैल्यूज चाहिए थी इसके अंदर, इसकी लेंथ, इसको तो हमने केसीएल का यूज कर लिया इसके अंदर, तो हमने केसीएल का डिफरेंट अलग अलग टेम्परेचर पे अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन पे हमें पता क्या वैल्यू, तो हमें उस सॉल्यूशन जो इसके अंदर जो सॉल्यूशन है, किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन हो, किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन हो, हमारे पास हर टेम्परेचर और हर कॉन्सेंट्रेशन पे हमारे पास केसीएल की वैल्यू है।
केसीएल की conductance की वैल्यू है, तो यहाँ हम एल बाई ए हमारे पास, ये तो चलो हो गया हमारे पास। फिर दूसरा रेजिस्टेंस, व्हीटस्टोन ब्रिज का यूज कर लेंगे रेजिस्टेंस निकालने के लिए कि इस जो सेल है इसमें रेजिस्टेंस कितना है, और जो रेजिस्टेंस पता चलता है हमें कंडक्टिविटी पता चलेगा, पता चल जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, I think काफ़ी ईजी भी है ये, ठीक है। तो ये इस टॉपिक में इतना। नेक्स्ट हमारे पास जो आता है वो आता है मोलर कंडक्टिविटी, उसको हम नेक्स्ट में समझेंगे।